नमस्कार, अब हम लोग डिस्कस करेंगे HERPES SIMPLEX KERATITIS के बारे में और यह समझने की कोशिश करेंगे इसमें प्रेजेंटेशन कैसा होगा। तो एक्चुअल में अभी हमें बात करना है कॉर्निया में हर्पीज सिंप्लेक्स के इन्फेक्शन का क्या पैटर्न होगा। सिमिलर चीज हम आगे एच एच वी थ्री के मामले में भी देखने को मिलेंगे पाएंगे। तो यहां पर हर्पीज सिंप्लेक्स के साथ एसोसिएटेड कॉर्निया का इंफ्लेमेटरी कंडीशन, जिसमें दो तरीके से हमें इसके स्टेप्स को पढ़ने का मौका मिलेगा। पहला, जो प्राइमरी इन्वॉल्वमेंट होता है, जो आमतौर पर फाइव इयर्स के आसपास के बच्चों में होगा, जो पहली बार इनकाउंटर होगा, और हमने पिछले लेक्चर में डिस्कस कर रखा है। जब कभी भी रिकरेंस होता है तो उतना वायलेंट एक्शन नहीं होता, क्योंकि बॉडी की इम्यूनिटी अब उसको समझ चुकी हुई होती है। तो हर्पीज सिंप्लेक्स को समझने के लिए पिछले लेक्चर में जितनी भी बात हुई थी वो यहां पर हमारी मदद करेगी। जैसा हमने कहा था, प्राइमरी इनकाउंटर हो रहा है, जाहिर सी बात है नॉन इम्यूनाइज्ड फाइव इयर्स के आसपास के बच्चे की हिस्ट्री दी जाएगी और वहां पर कॉर्निया कंजक्टाइवा का इन्वॉल्वमेंट पहले इनकाउंटर में तो होता है, और उसके बाद वो चला जाता है ट्राइजेमिनल न्यूरॉन्स के गैंग्लिया के पास, जहां पर वो लेटेंसी के एक फेज में रहेगा। बाद में चलकर के इम्यूनिटी अगर कमजोर होती है तो फिर से ये रीएक्टिवेट होता है। तो जो सेकेंडरी इंफेक्शन का पैटर्न है वो कई अलग-अलग लेवल पर देखा जा सकता है। क्या है मेरे कहने का मतलब, अब उसको देखते हैं। यहां पर कोई नॉन इम्यूनाइज्ड चाइल्ड की बात कही जा रही होगी जब प्राइमरी इंफेक्शन की बात हो। बात समझें, यहां पर दो तरीके से इंफेक्शन होता है। जैसे कि मैंने आपसे कहा लेटेंसी का एक फेज होता है। तो जो प्राइमरी इंफेक्शन है पहले उसको समझते हैं, फिर सेकेंडरी लेवल पर इंफेक्शन होगा तो उसके कितने टाइप्स होंगे, कितने वेरिएशंस पॉसिबल होंगे उसको देख लेंगे। तो पहले देखें यहां पर ये प्राइमरी पहले लेवल पर फाइव इयर्स के आसपास के बच्चे का मामला है, नॉन इम्यूनाइज्ड है और उस समय लोकलाइज्ड यहां पर इंफेक्शन होगा जब पहली बार होगा। आप समझ सकते हैं पहली बार केवल और केवल यहीं पर इंफेक्शन का जो पैटर्न देखने को मिलेगा वो एक्यूट फॉलिकुलर केराटोकंजक्टिवाइटिस के साथ प्रेजेंट करेगा या फिर सुपरफिशियल पंक्टेट केराटाइटिस के साथ यहां पर प्रेजेंटेशन होगा। अब यहां पर वायरस आ चुका है। अब जाहिर सी बात है, हमने आपसे डिस्कस किया था कि ये रेट्रोग्रेड ट्रांसपोर्ट कर सकता है। आफ्टर केराटाइटिस ये वायरस जाएगा और ट्राइजेमिनल गैंग्लियन के पास जाकर के लेटेंसी के फेज में रहने का यहां पर इसका सीन होता है। तो पहली बार ये यहां से होने के बाद यहां चला गया लेटेंसी की फेज में। इसी तरीके से एक retrograde axonal transportation herpes labialis के मामलों में भी देखने को मिल सकता है। ये ट्राइजेमिनल गैंग्लिया में जाकर के यहां से भी जाने के बाद लेटेंसी की फेज में होता है। बाद में जब कभी भी इम्यूनिटी कमजोर होती है तो फिर यहां से देखें ये रीएक्टिवेट कर सकता है और रीएक्टिवेट करने पर ये सेकेंडरी इंफेक्शन है जो हमें आईज में दोबारा एक बार देखने को मिल सकता है। तो सेकेंडरी इंफेक्शन के तीन पैटर्न होंगे, एपिथेलियल केराटाइटिस, स्ट्रोमल केराटाइटिस और मेटा हर्पेटिक केराटाइटिस। इन तीनों के बारे में अभी हम वन बाय वन डिस्कस करेंगे, लेकिन सेकेंडरी इंफेक्शन से पहले एक बार प्राइमरी इंफेक्शन को थोड़ा डिटेल में देख लेते हैं। जैसा कि हम लोगों ने बात किया, जब प्राइमरी इंफेक्शन होता है बच्चों में होगा, इस दौरान पहला इनकाउंटर है, बॉडी भी बहुत वायलेंट इम्यून रिस्पॉन्स जनरेट करती है वायरस को मारने के लिए। तो इस दौरान इंफ्लेमेटरी रिस्पॉन्स भी बहुत तगड़े होंगे। जब सेकेंडरी लेवल पर होता है तो उस समय इंफ्लेमेटरी रिस्पॉन्स थोड़े कमजोर होते हैं। तो सेकेंडरी लेवल तक जब बात करते हैं तो उस समय तक कुछ ऐसा माना जाता है कि आसपास का जो न्यूरॉन्स होते हैं जो सेंसेशन ऑफ पेन को ले जाते हैं वो भी कहीं ना कहीं प्रभावित हो चुके होते हैं। तो इसकी वजह से सेकेंडरी लेवल पर पेन के सेंसेशन कम होते हैं। जो प्राइमरी इनकाउंटर होता है वो बहुत वायलेंट होता है, इस वजह से उसमें मोनोऑकुलर पेन, photophobia जो पहली बार इनकाउंटर होगा, टीयरिंग होगा, ब्लर्ड विजन होगा। लेकिन लेटेंसी के बाद जब सेकेंडरी इन्फेक्शन होता है तो उस समय कंडीशन बहुत अलग लेवल पर डिपेंड करती है। जैसे यहां पर देखें पेन नहीं है, देखें एसिम्टोमेटिक भी पेशेंट हो सकता है, यानी कॉर्नियल सेंसिटिविटी कम हो सकती है, पेनलेस हो सकता है, कुछ मामलों में माइल्ड पेन या फिर foreign body sensation जैसी चीजें देखने को मिल सकती है। चूंकि इन्फ्लेमेशन है तो फोटो सेंसिटिविटी जैसी चीजें होंगी ही, और ये सेकेंडरी इन्फेक्शन के इन्वॉल्वमेंट के समय पेन का प्रेजेंटेशन उतना ही ज्यादा नहीं देखने को मिलता है। और स-, देख सकते हैं फोटो सेंसिटिविटी अभी भी है। ये पेशेंट की सिम्टम्स ऐसे होंगे। जबकि साइन की बात करें तो प्राइमरी लेवल पर जब इन्वॉल्वमेंट होता है तो देखने पर हमें एज ए डॉक्टर जब हम देखते हैं तो वहां पर blepharitis, vesicular blepharitis, follicular conjunctivitis और पेरी ऑरिकुलर एडिनोपैथी की कंडीशंस देखने को मिल सकती हैं। जबकि लेटेंट फेज में जब सेकेंडरी लेवल पर इन्वॉल्वमेंट होता है तो कॉर्निया का इन्वॉल्वमेंट वेरिएबल लेवल पर हो सकता है। वेरिएबल लेवल पर इसका मतलब क्या है, वहां पर पंक्टेट, हालांकि पंक्टेट वाली जो कंडीशन होती है वो प्राइमरी लेवल पर ही देखने को मिल सकती है, छोटे लेवल पर, और यह डैमेज करने वाली कंडीशन आगे अल्सर के रूप में हो सकती है जो एक्सट्रीम लेवल पर जियोग्राफिकल अल्सर का फॉर्मेशन कर सकती है। इस दौरान जो नर्व्स होंगे वो डैमेज हो चुके होते हैं, इस वजह से कॉर्नियल सेंसेशन कम हो जाता है। आप समझ सकते हैं प्राइमरी लेवल पर जो नर्व सेंसेशन को ले जाती हैं वो इन्फ्लेमेटरी रिस्पॉन्स का इंफॉर्मेशन बहुत तेजी से लेके जाती है। जब सेकेंडरी लेवल पर होता है तो उस समय तक जो इम्यून रिस्पॉन्सेज होते हैं उसकी वजह से और वायरल इन्फेक्शन की वजह से वहां पर जो नर्व सेंसेशन ले जाने वाली होती हैं उनकी डेथ हो चुकी होती है, इस वजह से कॉर्नियल सेंसेशन भी सेकेंडरी इन्फेक्शन के दौरान कम हो जाता है। इसको देखें, ये प्राइमरी लेवल का इन्फेक्शन है जिसमें आप देख सकते हैं ये फॉलिकल्स का फॉर्मेशन, जो एक्यूट फॉलिकुलर केराटोकंजक्टिवाइटिस, मतलब ये कि इसमें कंजक्टाइवा और कॉर्निया दोनों इन्वॉल्व होते हैं, और इसमें देखिए इस तरीके से फॉलिकल्स और कितनी ज्यादा इन्फ्लेमेटरी रिस्पॉन्स है। यहां पर फॉलिकुलर केराटोकंजक्टिवाइटिस देखा जा सकता है। इस तरीके का प्रेजेंटेशन जब कभी भी होगा, पहली बार वायरस का इनकाउंटर हो रहा है हमारी इम्यूनिटी के साथ, तो यहां पर फॉलिकुलर केराटोकंजक्टिवाइटिस जैसी कंडीशन, तो यहां पर कंजक्टाइवा में फॉलिकल्स के प्रेजेंस न सिर्फ हर्पीज के मामलों में बल्कि एडिनोवायरसेस के मामलों में, तो देखें हर्पीज सिम्प्लेक्स के मामलों में केराटोकंजक्टिवाइटिस की बात कही गई है। हर्पीज जोस्टर में हम देखेंगे कंजंक्टिवाइटिस की कंडीशन देखने को मिलेगा। तो कंजंक्टाइवा का इन्वॉल्वमेंट कई सारे मामलों में देखने को मिल रहा है, जबकि कॉर्निया और कंजक्टाइवा का इन्वॉल्वमेंट हर्पीज सिम्प्लेक्स के मामलों में, तो एडिनोवायरस है वहां पर कंजक्टाइवा इन्वॉल्व होगा। हर्पीज जोस्टर जो हम एच एच वी थ्री की बात करेंगे वहां पर भी देखेंगे अभी अगले लेक्चर में, वहां पर हम डिस्कस करेंगे। कंजंक्टाइवा में इस तरीके से पहली बार इनकाउंटर हुआ है तो वो फॉलिकल्स के रूप में नजर आएंगे। फिर मोलस्कम कंटाजियोसम के मामलों में भी हम देखेंगे, पॉक्स वायरसेस हों, मिक्सो वायरसेस हों, पैरामिक्सो वायरसेस हों, आर्बर वायरसेस के मामलों में भी ऐसी प्रेजेंस देखने को मिल सकती है। तो जो एक्यूटली वायरल कंजंक्टिवाइटिस जो होता है उसमें फॉलिकुलर, ये फॉलिकल्स की प्रेजेंस देखने को मिल सकती है। वही चीज हम यहां पर देख रहे हैं जिसमें कॉर्निया भी इन्वॉल्व होगा। ये पहली बार का इन्वॉल्वमेंट है और अब तक ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अभी हम HERPES SIMPLEX KERATITIS की बात कर रहे हैं जिसमें हम देखने का प्रयास कर रहे हैं कॉर्निया और कंजंक्टाइवा का इन्फ्लेमेशन। तो जो प्राइमरी इन्फेक्शन होता है, मैंने कहा ना बच्चों में होगा, नॉन इम्यूनाइज्ड हैं, बॉडी का इम्यून रिस्पांस बहुत वायलेंट है, इस वजह से ऐसा देखने को मिलेगा। हो सकता है कॉर्निया के लेवल पर पंक्टा, छोटे छोटे dots like superficial punctate keratitis की कंडीशन देखने को मिल सकती है। ये प्राइमरी इन्फेक्शन का कैरेक्टरिस्टिक यहां पर हम देख पा रहे हैं छोटे छोटे पंक्टा, ये कैरेक्टरिस्टिक लीजन है चूंकि अभी वायरल इन्फेक्शन और उसके रिस्पॉन्स में छोटे छोटे जो पंक्टा बने हुए हैं इनको देखा जा सकता है। ये कैरेक्टरिस्टिक प्राइमरी इन्फेक्शन के लीजन हैं जो कॉर्निया के रीजन में देखने को मिल रहे हैं। नेक्स्ट लेवल पर जब सेकेंडरी इन्फेक्शन होता है तो फिर डॉर्मेंट वायरस जो ट्राइजेमिनल गैंग्लियन में डॉर्मेंट स्टेट में था वही रीएक्टिवेट होता है। तो इसके कितने पैटर्न होते हैं? जब सेकेंडरी इन्फेक्शन होता है तो न सिर्फ एपिथेलियम का इन्वॉल्वमेंट हो सकता है बल्कि किसी भी स्ट्रोमा के, सॉरी कॉर्निया के लेयर का इन्वॉल्वमेंट हो सकता है। वो एपिथेलियम भी हो सकता है, स्ट्रोमा भी हो सकता है, एंडोथेलियम भी हो सकता है और इसी आधार पर हम इसे नाम देते हैं। तो देखें इसका जो एपिथेलियल केराटाइटिस जो रीएक्टिवेशन के बाद एपिथेलियल लेयर में इन्फ्लेमेटरी रिस्पॉन्स होते हैं, इस दौरान डायरेक्ट इन्वेजन होता है एपिथेलियम को वायरसेस का और यहां पर डेंड्राइटिक अल्सर हो सकता है। डेंड्राइटिक अल्सर, इस दौरान कॉर्नियल सेंसिटिविटी कम हो जाती है। कॉर्नियल सेंसिटिविटी यानी यहां पर पेन के सेंसेशन कम हो जाएंगे। तो शुरुआती दौर में डेंड्राइटिक अल्सर होगा जो बाद में चल करके जियोग्राफिकल अल्सर का रूप ले सकता है। अभी हम इसके बारे में डिस्कस करेंगे। कॉर्निया की सेंसिटिविटी कम हो जाती है और इस वजह से इस लेयर में इन्वॉल्वमेंट के दौरान जो सिग्नल ले जा रहे नर्व्स होते हैं वो बुरी तरीके से प्रभावित होते हैं। इसके कारण पेनलेस अल्सर फॉर्म हो रहा होता है। तो एपिथेलियल जो होता है यहां पर डायरेक्ट वायरस आपको देखने को मिलेगा, इसीलिए ट्रीटमेंट भी हम यहां पर वायरस के अगेंस्ट ही देंगे। बात समझ में आ रहा है? जो छोटा सा डेंड्राइटिक अल्सर वो बड़ा होकर के जियोग्राफिकल अल्सर, जियोग्राफिकल एक फॉर्म ले सकता है। तो डेंड्राइटिक मतलब समझते हैं ना, डेंड्रॉन्स मतलब समझ रहे हैं ना, इस तरीके से छोटे छोटे उसके, अ, डें-, डे-, डेंड्राइटिक अल्सर के इस तरीके से फॉर्म्स आपको देखने को मिलेंगे। और इस तरीके के डेंड्राइटिक अल्सर जब आपस में मिल जाते हैं तो एक पूरा पूरा एक बड़ा सा रीजन, जियोग्राफिकल रीजन जैसा इन्वॉल्वमेंट करता हुआ CORNEAL ULCER हो जाता है और इसमें पेन के सेंसेशन आमतौर पर कम होते हैं। अभी बॉडी में ये लंबे समय तक होता रहा है, इस दौरान होगा क्या, कुछ और भी पैटर्न देखने को मिल सकते हैं। जैसे स्ट्रोमा के भीतर जब वायरस के एंटीजन आ जाते हैं तो वायरस नहीं होता है लेकिन उसके एंटीजन के अगेंस्ट बॉडी की इम्यूनिटी काम करना शुरू कर देती है। जैसा हम माइक्रोबायोलॉजी में पढ़ते आए हैं, एंटीजन को देख करके हमारी इम्यूनिटी उसके अगेंस्ट काम करना शुरू कर देती है। तो यहां पर क्या होगा, जब स्ट्रोमा का इन्वॉल्वमेंट होता है, स्ट्रोमल केराटाइटिस, तो यहां पर वायरल एंटीजन के अगेंस्ट इम्यून रिस्पॉन्स होता है। इसका मतलब क्या होगा, यहां पर वायरस नहीं है, इम्यूनिटी तो है, इसका मतलब एडिमा होगा, और एडिमा ही नहीं, इम्यूनिटी का जो रिस्पॉन्स होगा वो यहाँ पर नेक्रोसिस भी करा सकता है। चूंकि वायरस नहीं है इस वजह से आइडियली यहाँ पर टॉपिकल स्टेरॉयड दिया जा सकता है। इसके बाद थोड़ा सा और नीचे की ओर अगर यहाँ का इन्वॉल्वमेंट देखें तो ये डिस्कीफॉर्म केराटाइटिस का मामला होता है। यहाँ पर भी एंटीजन के अगेंस्ट इम्यून रिस्पॉन्स इस लेयर को अगर इन्वॉल्व कर दिया तो आप समझ सकते हैं यहाँ के आसपास के रीजन में एडिमा हो जाएगा। वो सारी सारी जो हमारे पैथोलॉजी कॉन्सेप्ट है, एडिमा क्यों हो रहा है उसके बारे में आप अनुमान लगा सकते हो। तो ये डिस्कीफॉर्म केराटाइटिस का पैटर्न हो सकता है जिसमें ये डेशमेट्स मेम्ब्रेन और आसपास के जो स्ट्रोमा का इन्वॉल्वमेंट है वो यहाँ पर प्रेजेंट करेगा। यहाँ पर भी हमें स्टेरॉइड देना होता है क्योंकि वायरस नहीं है, वायरस के एंटीजन के अगेंस्ट बॉडी का रिस्पॉन्स है। इसके निचले लेयर की ओर देखें, ये जो इंडोथेलियम की लेयर है ये भी इन्वॉल्व कर सकती है, और इस दौरान भी वायरस के एंटीजन के अगेंस्ट ही ये इस लेयर का अगर इन्वॉल्वमेंट होता है तो इसे एंडोथेलाइटिस कहते हैं। इसमें भी टॉपिकल स्टेरॉइड ही देना पड़ता है। इन लेयर्स में केराटिक प्रेसिपिटेट्स की प्रेजेंस देखने को मिलती है। केराटिक प्रेसिपिटेट्स ये क्या होते हैं? एक्चुअल में यहां पर जब कभी भी इस आसपास के हिस्से में इंफ्लेमेटरी रिस्पॉन्स होगा तो फिर सेलुलर कुछ पार्टिकल्स बनते हैं जो यहां पर आकर के डिपॉजिट्स होने लगते हैं, तो जिन्हें हम केराटिक प्रेसिपिटेट्स कहते हैं। अगर ये एक्यूट केराटिक प्रेसिपिटेट्स हैं, प्रेसिपिटेट मीन समझ सकते हैं ना, यहाँ पर कुछ भी अगर इन्फ्लेमेटरी रिस्पॉन्स होगा तो वो आकर के यहीं पर आकर के इकट्ठा होना शुरू हो जाएगा, जो एंडोथेलाइटिस के मामलों में देखने को मिला। इसी तरीके से डिस्की फॉर्म में भी हमें केराटिक प्रेसिपिटेट्स यहाँ पर देखने, क्योंकि ऊपर से कुछ भी अगर होगा इन्फ्लेमेटरी रिस्पॉन्स तो वो यहीं पर आकर के देखने को मिल जाता है, तो वो केपीज के रूप में, केराटिक प्रेसिपिटेट्स के रूप में देखने को मिल जाता है। अब सवाल यह है कि ये किसके बने हुए होते हैं और ये बनते कब हैं? तो आमतौर पर इसमें इन्फ्लेमेशन के अगेंस्ट जो मैक्रोफेजेस होते हैं या फिर मैक्रोफेजेस लंबे समय से काम कर रहे हैं तो एपिथेलियोइड सेल्स के फॉर्म में वो देखने को मिल सकते हैं, तो वही आकर के नीचे की ओर वो डिपॉजिट हो जाते हैं, जिसके कारण केराटिक प्रेसिपिटेट्स का फॉर्मेशन होता है। अगर आप याद करें जो हम लोगों ने इन्फ्लेमेशन के दौरान मैक्रोफेजेस का रोल देखा था, वही मैक्रोफेजेस या उसी का जब जो दूसरा फॉर्म होता है एपिथेलियोइड सेल्स जिन्हें कहते हैं, वो आकर के अगर प्रेसिपिटेट होने लगे तो इसकी वजह से क्या होगा, प्रेसिपिटेट्स का फॉर्मेशन होगा, जो हम यहां पर डिस्कीफॉर्म और एंडोथेलाइटिस वाले मामलों में देखने को पा जाते हैं। तो सेकेंडरी इन्फेक्शन जो होता है वो डॉर्मेंट वायरस की वजह से होता है। ट्राइजेमिनल गैंग्लिया से वायरस आई, अगर उसने डायरेक्टली वायरस पहुंच गया एपिथेलियल लेयर को तो आप समझ सकते हैं वहां पर गया और उसके बाद नीचे की लेयर इन्वॉल्व होती चली जाती है। तो जो एपिथेलियल लेयर इन्वॉल्व होती है प्रॉपरली वायरस वहीं पर होता है, वायरस वहीं पर होता है, और उसके नीचे जो भी लेयर इन्वॉल्व हो रही है, चाहे स्ट्रोमा की लेयर, लेयर इन्वॉल्व हो रही है, चाहे, अ, डेशमेट मेम्ब्रेन इन्वॉल्व हो रहा है, चाहे एंडोथेलियम की लेयर जो इन्वॉल्व हो रही है, वो ऊपर इनकाउंटर चल रहा है और उसके एंटीजन को नीचे की ओर भेजा जा रहा है। मतलब सर है ना, ऊपर इनकाउंटर चल रहा होता है तो बॉडी में आपको पता है इन्फ्लेमेशन के रिस्पॉन्स के बारे में हम पढ़ चुके हैं। जब इनकाउंटर चल रहा होता है तो एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल्स क्या करती हैं, उन एंटीजन्स को जगह जगह प्रेजेंट करती रहती हैं और इसके कारण बॉडी के दूसरे सेल्स भी तैयार हो जाते हैं। तो जो वायरस एक्चुअल में होता है वो एपिथेलियम की लेयर पर है, सबसे ज्यादा डैमेज वहीं पर करता है।
अगर उसके एंटीजन नीचे की ओर आए तो वहां पर भी इन्वॉल्वमेंट होता चला जाएगा और इस वजह से उतना ही वायलेंट एक्शन हमें देखने को मिल जाता है। तो जो एपिथेलियल लेयर इन्वॉल्व होती है उसमें शुरुआती दौर में डेंड्राइटिक अल्सर होता है और इस दौरान जो पेन के सेंसेशन ले जाने वाले नर्व्स होंगे वो प्रभावित होते हैं, इसलिए marked decrease in corneal sensitivity जो पेनलेस कंडीशन होती है। अभी आप देखें यहां पर ये डेंड्राइटिक अल्सर्स का फॉर्म हम देखने को पा रहे हैं। आप देखें इस तरीके से छोटे लेवल पर है, अभी, अ, एपिथेलियम का इन्वॉल्वमेंट है, डेंड्राइटिक अल्सर्स की ये प्रेजेंस दर्शा रहे हैं। अगर ये बड़े हो गए तो फिर क्या होगा? अगर इन, इनका इन्वॉल्वमेंट बड़े लेवल पर हो गया तो फिर हमें जियोग्राफिकल अल्सर, जिसे हम एमेबॉयड अल्सर कहते हैं, उसके साथ इसकी प्रेजेंस देखने को मिल सकती है। तो अगर आप देखें डेंड्राइटिक अल्सर जो होता है इसमें देखें नॉब्स की प्रेजेंस हमें देखने को मिल रही है और इसी तरीके के ये जो नॉब रखने वाले डेंड्राइटिक अल्सर हैं ये और ज्यादा बड़े हो जाते हैं, एक्सपेंड हो जाते हैं, मल्टीपल डेंड्राइटिक अल्सर्स ज्वाइन कर जाते हैं, तो ये पूरा पूरा एक जियोग्राफिकल रीजन के साथ अपनी प्रेजेंस दर्शाते हैं। तो जो डेंड्राइटिक अल्सर होता है उसमें देखें नॉब की प्रेजेंस आपको देखने को मिल सकती है। यहाँ नॉब है, नॉब है। क्यों मैं इस बात पर फोकस कर रहा हूं? क्योंकि जब हम नेक्स्ट लेवल पर बात करेंगे हर्पीज जोस्टर के मामलों में तो वहां पर इन्वॉल्वमेंट स्यूडो डेंड्राइटिक अल्सर का होगा, वहां नॉब की प्रेजेंस नहीं देखने को मिलती है। इस इमेज में देखा जा सकता है नॉब्स की प्रेजेंस, और यही इस तरीके के डेंड्राइटिक अल्सर मिल गए तो इस तरीके का जियोग्राफिकल रीजन में एक इन्वॉल्वमेंट हमें देखने को मिल जाता है। तो शुरुआती दौर में कॉर्नियल सेंसिटिविटी कम हो जाती है, जो अल्सर फॉर्म होते हैं वो इरेगुलर लाइनिंग के ब्रांचिंग के साथ दर्शाते हैं, जिसमें नॉब उसके एंडिंग पर देखने को मिलता है। ये रोज बंगाल स्टेन पर बहुत अच्छे तरीके से देखे जा सकते हैं। बाद में मल्टीपल जो डेंड्राइट्स होते हैं वो जुड़ जाते हैं, जियोग्राफिकल अल्सर बना देते हैं। मैंने आपको बताया स्यूडो डेंड्राइटिक अल्सर वो हर्पीज जोस्टर अगले लेवल पर पढ़ेंगे हम, और एकंथमीबा के मामलों में देखने को मिलता है। यहां पर वायरस है इसलिए हमें थ्री परसेंट एसाइक्लोविर देना होता है और स्टेरॉइड्स यहां पर नहीं देना चाहिए, वरना इन्फ्लेमेटरी रिस्पॉन्स बॉडी का कम होगा तो फिर वायरस के अगेंस्ट फाइट कम हो जाएगी, इसलिए वायरस है तो एंटीवायरल दीजिए। सवाल पूछा गया है amoeboid ulcer is a characteristic feature of, तो अमीबॉइड अल्सर किसे कहते हैं? जियोग्राफिकल अल्सर को, जो हर्पेटिक CORNEAL ULCER में हमें देखने को मिलता है। इसके बाद जो स्ट्रोमा का इन्वॉल्वमेंट हमने देखा, स्ट्रोमा का इन्वॉल्वमेंट जिसके लास्ट लेयर में हमने डिस्कीफॉर्म केराटाइटिस भी देखा। यहां पर हम लोगों ने डिस्कीफॉर्म केराटाइटिस जब लास्ट लेयर इन्वॉल्व होते तो उसकी प्रेजेंस भी हम लोगों ने देखा। अभी स्ट्रोमा के ऊपरी लेयर को देखें और नीचे तक ये इन्वॉल्व कर सकता है, इसमें वायरस नहीं होता है, इस वजह से इम्यून रिस्पॉन्स जो होगा वो वायरस के अगेंस्ट नहीं, वायरल एंटीजन के अगेंस्ट होगा। इसका मतलब क्या हुआ, ये एक लोकलाइज्ड हाइपर सेंसिटिविटी रिएक्शन का मामला है जो एंटीजन के अगेंस्ट है, इसलिए टॉपिकल स्टेरॉयड का रोल होता है। अगर एंटीजन का मामला है तब तो ठीक है, वरना अगर वायरस ऊपर से एपिथेलियल लेयर से अगर नीचे की ओर आना शुरू कर दिया है, ऊपर के लेयर से नीचे की ओर आना शुरू कर दिया है, तो इसका मतलब ये वायरस नीचे तक भी पहुंच सकता है, इसका मतलब इन्वेजिव डिस्ट्रक्शन भी पॉसिबल है। लेकिन इन जनरल कहा जाता है कि स्ट्रोमा का इन्वॉल्वमेंट वायरल एंटीजन के अगेंस्ट यहां पर देखने को मिल सकता है। इसमें जो डेस्मेट मेम्ब्रेन के लेवल पर अगर इन्वॉल्वमेंट हो रहा है तो वहां पर केराटिक प्रेसिपिटेट्स की प्रेजेंस भी हमें देखने को मिल सकती है। इस दौरान भी कॉर्नियल सेंसेशन डिक्रीज्ड होंगे, चूंकि कॉर्निया इन्वॉल्व हो चुकी हुई है और आप देख सकते हैं इन्फिल्ट्रेशन हुआ है, इस वजह से ये पूरा पूरा एक डिस्क के शेप में कॉर्निया के लेवल तक हमें इन्फ्लेमेटरी रिस्पॉन्स यहां पर देखने को मिल रहा है, जो डिस्कीफॉर्म केराटाइटिस के रूप में देखने को मिल जाता है। यहां पर प्रॉपर पूरा का पूरा कॉर्निया में इन्वॉल्वमेंट है, इस वजह से हम देख रहे हैं नीचे की ओर गया और ये इन्फ्लेमेटरी रिस्पॉन्स है, इस वजह से प्रॉपर डिस्क का शेप ये ले चुका है। जबकि इसके पहले केवल एपिथेलियम था, तो जहां पर वायरस था सिर्फ उसी रीजन में पहले डेंड्राइटिक अल्सर था, फिर वो मिलकर के एपिथेलियल लेयर को इन्वॉल्व करता है और जियोग्राफिकल अल्सर बनाया। लेकिन अगर स्ट्रोमा इन्वॉल्व हुई है, स्ट्रोमा के लेवल पर है, तो वहां वायरस ना भी हो तो भी इन्फ्लेमेटरी रिस्पॉन्स इतने बड़े लेवल पर होता है कि डिस्क का फॉर्म ले सकता है। निचले लेयर की ओर जैसा जैसा ये जाता जाता है उतना ही ज्यादा स्पष्ट रूप से ये देखने को मिल जाता है। तो डिस्कीफॉर्म केराटाइटिस ये डिफ्यूजली इन्वॉल्व कर गया है, या हो सकता है वहां पर वायरस का एक्टिव इन्वेजन हो गया हो, टिश्यू डिस्ट्रक्शन की वजह से ये फॉर्म हो सकता है। इस दौरान वैसे अगर एंटीजन के कारण बॉडी की इम्यूनिटी काम कर रही है तो स्ट्रोमल केराटाइटिस जिसमें स्टेरॉयड ही हमारा बेहतर ऑप्शन हो सकता है। अगर वायरस वहां तक इन्वेस्ट करके पहुंचा है तो फिर हम एंटीवायरल भी एड ऑन करेंगे, लेकिन देखें तो ये हाइपर सेंसिटिविटी रिस्पॉन्स है और कॉर्नियल सेंसेशन कम हो जाएगा, क्यूपीज की प्रेजेंस जैसे जैसे निचले लेयर की ओर जाएंगे वैसे वैसे हमें मिलता जाएगा। Corneal sensation is lost in NEET में पूछा गया क्वेश्चन है हर्पीज सिम्प्लेक्स के मामलों में, कंजंक्टिवाइटिस के मामलों में नहीं, फंगल इन्फेक्शन भी नहीं, ये हर्पीज सिम्प्लेक्स के मामलों में होता है। और जितना ही ज्यादा इन्वेजन होता जाता है वैसे वैसे हमें अगर वायरस की प्रेजेंस इन्वर्ट करने की वजह से अगर है तो एसाइक्लोविर ऐड करना पड़ सकता है स्टेरॉयड के साथ। एक और यहीं पर फॉर्म देखने को मिल सकता है जिसे मेटाहर्पेटिक केराटाइटिस कहते हैं। मेटाहर्पेटिक केराटाइटिस पर बढ़ने से पहले कुछ चीजें हमें पता होना चाहिए। एक्चुअल में हमने स्ट्रोमल को एक साथ ले लिया है, स्ट्रोमल केराटाइटिस को, जबकि बहुत सारे जगहों पर हम देखेंगे प्योर स्ट्रोमल केराटाइटिस, फिर डिस्कीफॉर्म जो थोड़ा सा और नीचे की ओर डेशमेट मेम्ब्रेन के आसपास और स्ट्रोमा का इन्वॉल्वमेंट, फिर एंडोथेलाइटिस जो एंडोथेलियल लेयर होती है उसके इन्वॉल्वमेंट, उसको अलग अलग लेवल पर करके बताया जाता है। जबकि हमने एक ही साथ इनको देख लिया क्योंकि हमने लेयर को एक ही तरीके से समझने का प्रयास किया। जैसे जैसे नीचे की ओर जा रहा है वो इम्यूनिटी का पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट और इसमें हाइपर सेंसिटिविटी का रिस्पॉन्स जो एंटीजन के अगेंस्ट है उसके लेवल पर समझ सकते हैं। इन्फ्ल-, अगर इन्फिल्ट्रेशन है तो हो सकता है एपिथेलियल से वायरस अंदर की ओर भी पहुंच सकता है। ये चीज हमने देखा। अब एक चीज और है मेटाहर्पेटिक केराटाइटिस, इसमें क्या होता है, यहां पर एपिथेलियल लेयर पे बनने वाला अल्सर जल्दी हील नहीं होता है। तो कई बार हमें ऐसा लगता है कि वहां पर अल्सर हील नहीं हो रहा है तो एक्टिवली हो सकता है वायरस की प्रेजेंस है, लेकिन ऐसा नहीं है। कई बार ऐसा होता है कि इतना ज्यादा अल्सर हो चुका होता है, इतना डीपली अल्सर हो चुका होता है कि हील होने में मुश्किल आती है। तो मेटाहर्पेटिक जो केराटाइटिस का मामला होता है उसमें एक्चुअल में वायरस है नहीं, लेकिन इतना डीपली और इतना इरेगुलर डैमेज हो चुका होता है कि हीलिंग आसानी से नहीं हो पाती, जिसे हम मेटाहर्पेटिक केराटाइटिस कहते हैं। तो इसमें एपिथेलियल ulceration जिसमें कोई एक्टिव वायरस नहीं है, इनेबिलिटी ये एपिथेलियम की है कि वो हील नहीं कर पा रहा है, हालांकि वायरस एलिमिनेट हो चुका है, नहीं है। इसका मतलब ये है मैकेनिकल हीलिंग डिफेक्ट। इसमें हमें ल्यूब्रिकेंट का इस्तेमाल करना चाहिए, बैंडेज का इस्तेमाल करना चाहिए और सॉफ्ट कॉन्टैक्ट लेंस का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें स्टेरॉयड या का कोई एक्चुअल रोल नहीं है क्योंकि ये हीलिंग डिफेक्ट है। नीट में कुछ पूछे गए questions, not true about herpetic keratitis. Stromal keratitis बिल्कुल पॉसिबल है। डेंड्राइटिक अल्सर एपिथेलियल अल्सर में शुरुआती फॉर्म यही बनता है। फिर डिस्की फॉर्म, डिस्की फॉर्म में मैंने आपको बताया कि ये निचले लेयर पर जब इन्वॉल्व हो जाता है और वहां पर केपीज की प्रेजेंस भी देखने को मिल सकती है। कॉर्नियल गटेट ऐसा कुछ नहीं है यहाँ पर। पंक्टेट होता है, कॉर्नियल पंक्टेट केराटाइटिस होता है, लेकिन वो भी प्राइमरी इन्फेक्शन के दौरान। फिर डिस्कीफॉर्म केराटाइटिस इन्वॉल्व, तो मैंने आपको बताया निचले लेयर का जब इन्वॉल्वमेंट होता है तो उस समय इसको डेशमेट मेम्ब्रेन, स्ट्रोमा और इंडोथेलियम पूरा का पूरा ये सारे के सारे वहां पर इन्वॉल्व हो सकते हैं, लेकिन अगर प्राइमरली कहा जाए तो इसमें इंडोथेलियम का ही ऑप्शन लेना है, ये बात हमें पता होना चाहिए। डिस्कीफॉर्म केराटाइटिस के मामलों में इंडोथेलियम सबसे ज्यादा करेक्ट आंसर होगा। इसमें प्राइमरली एंडोथेलियम इन्वॉल्व होता है। इसमें हो सकता है हिस्ट्री जो होगा एपिथेलियल केराटाइटिस का होगा और उसकी वजह से एंडोथेलियम और उसके आसपास के रीजन का इन्वॉल्वमेंट होते हुए देखा गया, लेकिन प्राइमरली ये एंडोथेलियम को इन्वॉल्व करता है, ये बात पता होना चाहिए। यहाँ पर localised secondary corneal oedema presence की प्रेजेंस होती है और एंटीरियर यूवीआइटिस का एक कारण बन सकता है। अगर ये डिस्क के फॉर्म में है और उसी के आसपास का यूविया भी इन्वॉल्व हो गया तो एंटीरियर यूवीआइटिस तक इसका इन्फ्लेमेशन जा सकता है। हमने देखा था ना इमेज, तो उसको याद रखना है। नीट में पूछा गया question, all of the following are clinical feature of herpetic keratitis except, तो पहला dendritic ulcer is a typical presentation, ठीक है, हर्पेटिक केराटाइटिस में डेंड्राइटिक अल्सर रीएक्टिवेशन के समय होता है। जियोग्राफिकल अल्सर बिल्कुल ठीक बात है, इसके मिलने से बनता है। तीसरा option metaherpetic keratitis is an active disease, गलत बात है, ये हीलिंग डिफेक्ट होने के नाते होता है। और disciform keratitis may be seen if stroma is involve, नहीं, यहां पर स्ट्रोमा, वैसे तो स्ट्रोमा इन्वॉल्व होता है लेकिन एंडोथीलियम की लेयर प्राइमरली यहां इन्वॉल्व होती है, लेकिन इसको भी सही माना जा सकता है क्योंकि ये सी ऑप्शन जो है पूरी तरीके से गलत है, एक्टिव डिजीज तो है ही नहीं ये। अगले लेक्चर में हम वेरिसेला जोस्टर के बारे में बात करने वाले हैं, तो एक क्वेश्चन देखते हैं। Varicella are classified under enterovirus, retrovirus, pox virus, herpes virus. तो हर्पीज वायरस HHV3 का एग्जांपल होता है और किस तरीके से वो प्रेजेंट करेगा उसके लेवल पर हम अगले लेक्चर में आपके साथ डिस्कस करेंगे।